Hello Everyone, Welcome to Exam Tutor आज की इस वीडियो बेब आपको बताऊँगा मेल और फीमेल के लिए जो दिल्ली पुलिस का हैड कॉंस्टेबल का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है 2019 का उसकी फुल डिटेल्स मीन्स इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लगेगा तो दिल्ली पुलिस, head constable तो इस वीडियो में क्या क्या बताऊँगा मैं आपको क्या क्या qualification की requirement है Age की क्या requirement है, vacancies कितनी है और method of recruitment क्या है में ज़्याद कैसे recruitment process किया जाएगा पूरा पूरा और उसमें computer-based examination में क्या क्या पुछा जाएगा फिर उसके बाद आता है P&MT Physical Endurance and Measurement Test क्या होता है उसके बाद Typing Test के बारे में बताऊँगा मैं आपको फिर लास्ट होगा Computer Formatting Test उसमें क्या-क्या पुछा जाता है तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ Notification 2019 में Add Constable में क्या-क्या Important चीज़ें है तो सबसे पहले तो है Form Filling 14 अक्तूबर से 13 नॉमबर 2019 के बीच में Form Filling होगा तो जिसने Form नहीं बढ़ रहा है तो प्लीज अपना Form जल्दी से जल्दी बढ़ दो और Next है बहुत सारे मेरे पास डाउट पूछ रहे है कि सर इसमें Temporary Post दिया हूँ है उसका मतलब क्या है तो Temporary Post का मतलब है कि कुछ पिरिड के लिए चाए एक साल या दो साल के लिए आपको Probation पे रखा जाएगा उसके बाद हो Permanent हो जाएगी और ये मैंने लिंक दिया है stp.dellypolis.nic.in पे अपलाई कर सकते हैं आप ऐयन ये अपलाई करना है ओफलाई नहीं है इसमें और लास्ट है कुछ ने डाउट भी पूच्छा है कि ट्रेइनिंग कितने एक साल का होगा दो साल का होगा नो इस नोटिफिकेशन में एक लास्ट में पांच साल का relaxation है उसके बाद है qualification 10 plus 2 senior secondary pass from recognized board यह मांगा हुने 10 plus 2 आपकी pass होने चाहिए फिर कुछ का यहाँ पे doubt यह बुझते हैं कि मैं अभी 12 में पढ़ रहा हूं तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूं no appearing note applicable आपको pass होना चाहिए अभी उसके बाद next आता है vacancy male and female का दूनों का vacancy आप screen पे देख सकते हो head con stable ministerial post के लिए जैसे male का general और unreserved category का है 140 EWS economical weaker section का है 37 other backward class का 86 schedule class का 56 schedule tribes का 35 और total हुआ 372 एसी female का 69, 18, 42, 27, 26, 182 और total है 209, 55, 128 है total vacancy है 554 और इसमें याँ पे एक doubt और पुछा गया है कि ex-orisman की vacancy कहा है इसमें तो जो total है 554 का उसका 10% vacancy ex-orisman के लिए reserve है next है method of recruitment इसमें notification में दिया हूए एक method of recruitment में क्या क्या है तो सबसे पहले है CBE बोलते हैं उसको computer based examinations 100 marks का होगा उसके बाद होगा PE and MT physical endurance and medical test measurement test वो qualifying होगा मसूस में आपको qualify करना है उसमें कोई marking नहीं होगा उसके बाद होगा typing test on computer यहाँ पे यह without typewriter पे थोड़ा tough होता है typing करना यह computer पे typing test होगा जो की 25 marks का होगा उसके बाद जो last test होगा वो होगा computer formatting test means कोई एक आपको paper दे जाएगा उसमें format आपको वैसा कवैसा बनाना है और वो भी qualifying होगा तो total आपका जो scoring होगा 125 marks का होगा 100 computer based examination typing test 25 marks तो 125 number में आपको qualify करना है तो सबसे पहले आता है computer based examination तो male female के लिए same होगा journal awareness है सबसे पहले 20 question 20 marks quantitative aptitude basic arithmetic पुछा जाएगा 20 question 20 marks फिर उसके बाद है journal intelligence intelligence means जो reasoning बोलते हैं जिसको 25 marks 25 question फिर English basic question पुछा जाएगे English language के 25 question 25 marks फिर next last आता है computer 10 marks 10 question तो total 100 question हो जाएगे 100 marks के और one and a half hour में करना है means 90 minute में हो complete करना है और फिर last doubt होता है उसमें negative marking बिलकुल भी नहीं है तो आप सारे के सारे question आप attempt कर सकते हो उसके बाता है physical endurance test तो सबसे पहले मैं mail के लिए बताऊंगा तो अप टू इसमें age wise बात रखा है उन्होंने उसमें physical endurance test में होगा 1600 meter का race long jump और high jump होगा तो 30 साल तक जो है उसका 7 minute में जाना है 1600 meter race 30 to 48 minute अबो 49 minute ऐसे long jump है साड़े 12 foot, साड़े 11, साड़े 10 high jump में 3 feet 6 inches मैं जाड़े 3 foot और ये 3 feet 3 inch high jump 30 से 40 अबो 40, 3 feet उसके बाद physical endurance test जो female के ladies के लिए है वो separate है उसमें उसमें 1600 meter की बजाए 800 meter race होगी long jump होगा, high jump होगा, screen पे आप देख सकते हैं कि क्या क्या पूच्छा है up to 30 years, 5 minute 32 foot 6 minute above 40, 7 minute long jump 9, 8 और 7 age की हिसाब से है high jump 3 foot, 2 foot 6 inch 2 foot 3 inch उसके बाद होगा physical measurement standard मैंस आपका measurement लिया जाएगा जो male and female का दोनों का मैं इसमें बता देता हूँ height जो male candidate के लिए 165 cm है female के लिए 157 है और जो chest का expansion है वो 78 normal है और 4 cm expansion होना चाहिए तो 82 expanded होनी चाहिए थोड़ा इसमें mistake हो गया है next उसके बाद होगा typing test वो उसका duration 10 minute का test होगा typing test उसमें English में typing होगा on computer 30 words per minute 30 words के आपकी per minute में speed आनी चाहिए computer पे हो गई या अगर आप English ने आते हैं तो इंदी में रभी दे सकते हो आप उसमें on computer 25 words per minute ये speed होने चाहिए duration 10 minute का रहेगा और ये typing test 25 marks का रहेगा उसके बाद last आता है जो qualifying nature का computer formatting test इसमें बहुत सारे doubt आते हैं कि क्या test रही है exactly तो इसमें उन्होंने दिया हुआ है कि MS Word पे 10 minute test करेंगे फिर MS PowerPoint पे करेंगे और MS Excel पे 10 minute करेंगे और इसमें basically पुछा क्या जाएगा कि आपको एक paper दे दिया जाएगा जिसको बोलते है hand out तो वैसा वैसा आपको print out निकालना है hand out मिलेगा और उसका print out देना है same format में तो आप notification के तुरू जाओगे तो उसको कहां पे क्या दिया हुआ है उस hand out में वैसे के वैसे type करना है आपको और ये qualifying nature का होगा so thanks for watching this video up to the last ये मेरा channel एक्जाम ट्विटर अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like करें channel subscribe करें और bell notification को on करें thank you for watching